तो आज की वीडियो थोड़ी बी अलग होने वाली क्योंकि आज मैं आप सबसे कुछ एता शेयर करने वाले हैं जो कि मैंने आप सबसे कभी शेयर नहीं किया है तो हर एक परस्पेक्टिव को लेकर हमें देखना परता है कि वो चीज़े हमाई ले सही है भी की नहीं तो इस वीडियो हम बात करने वाले हैं बाट साइड ऑफ आंट्रोपेनर्शिप कौन-कौनसी से निगेटिव साइड्स होथी in entrepreneurship क्योंकि अधी बिलकुब नहीं कि अकर एक पर एंट्रोपेनर्सशिप बन जाते हो तो आपकी लाइप बहुत अच्छे हो जाती हो आपको की गुळसी होते हैं जिसके अंट्रेसं कर देचा होता है ये इसी परेशन के चाहई कर देते हैं So let's start this video तो सबसे पहले मैं आप सबसे बताना चाहते हूं कि मैं खोद एक start-up run कर रही हूं मैं खोद इस फेज से गुजर रही हूं इसलिए मैं आप सबसे share करना चाहते हूं कभी-कभी माई life में बहुत सरी stress situation हो जाते हैं अगर आपको ऐसा लग रहा होगी entrepreneur बनने के बाद हम बहुत ही cool life जीते हैं हम बहुत ऐसे life जीते हैं जिसके विरस हमें बहुत खुशी होती है तो ऐसा बिलकुल भी नहीं क्योंकि हमें कभी-पी ऐसा लगता ही कि हम entrepreneurship पे आये ही क्यों हम entrepreneurship आपके करी के हो रहे हैं हम business कर के हो रहे हैं क्योंकि मुझे याद है कि मैं जब अपने IIT के preparation कर रही थी तो मुझे कितना ज़र stress फील होता था बिलकुल वैसा ही मुझे इस time में लगता है कि इस time में मुझे बहुत ज़र stress फील होता है कभी-कभी क्योंकि बहुत सरे marketing strategies दो मैं apply करती हूँ वो काम नहीं करती है कुछ चीज़े काम करती है कुछ चीज़े नहीं काम करती है दोनों ही चीज़े होती है मेरे साथ इसके लिए मैं अपसे शेयर करती हूँ किसी भी काम में अगर आपको success हासल करनी है तो आपको उस काम में constant रहना पड़ेगा irrespective आप जो भी आपकी situation है आप stress से deal कर रहो इन सब को छोड़कर आपको constant रहना पड़ता है और recently आपने नोटिस हिया हो कि मेरे Instagram followers बहुत बढ़े हैं तो इसके लिए मैं आपसे थैंक्यू करना चाहती हूँ और Instagram follow करने के लिए बट यह success आपको थोड़ी छोटी लग रही होगी बट यह success में लिए बहुत बड़ी है क्योंकि मैंने आज तक इससे पहले कोई भी काम constantly बिल्कुल भी नहीं किया है इसलिए मुझे कभी भी इसनी बड़ी success नहीं मिली फिलाइफ में तो मैं आपसे सही बता चाहते हूँ कि अगर आप किसी एक काम को बहुत अच्छे से करते हो consistently करते हो तो आपको definitely एक नेक दिन success तो जरूर मिलेगी क्योंकि ऐसा दुलिया में कोई भी काम नहीं कर सकते हैं जो कि मैं नहीं कर सकती हूँ हर एक इंसान के दुए कोई नहीं कोई काम कर सकता है जो कि कोई और नहीं कर सकता है तो अगर आपको भी ऐसा लग रहा हो कि मैं बहुत भी छोटा काम कर रहे हूँ या पर मुझे सौन में रहा है कि मैं क्या करूँ क्योंकि मैंने खुद अब्सर्फ किया और मेरा खुद का experience है कि success भाने के लिए आपको कोई भी ऐसा रास्ता नहीं चुनना होता है जो कि बहुत ही अन्यूजल हो, success भी ऐसा कोई भी secret नहीं होता है success भाने के लिए आपको सिर्फ consistency maintain करने के रखना होता है चाहे वो आप कोई भी काम कर रहे हो, चाहे वो बहुत ही चोटा काम कर रहो, चाहे बहुत बढ़ा काम कर रहे हो इससे कोई फ़र्ग नहीं पड़ता, आपको सिर्फ एक काम में एक रहना पड़ता है कुछ साल लगेंगे, कुछ महीनी लगेंगे बट अगर आपको काम पूरे passion के साथ करते हो, अगर आप उस काम को passionately करते हो तो definitely एक साल बाल, दो साल बाल आपको उसमें success जरूर मिलेगी बट मैं आपको बतारीट कि entrepreneurship के side effects क्या होते है actually अगर आप entrepreneurship पे हो, तो आपको कुछ काम ऐसे भी करने पड़ते हैं जो कि आपको बिल्कुल पसन नहीं होते है मुझे भी बहुत सार इसे काम करने होते हैं, जो कि मुझे बिल्कुल पतना नहीं है मैं बहुत ही introvert type की हूँ, बट मुझे networking करने ही पड़ते हैं क्योंकि यह साही चीज है entrepreneurship के लिए और मुझे पता है कि business के लिए कितनी ज्यादा important है So guys, at last मैं आप से ही कहना चाहती हूँ कि अगर आप बहुत जादा passionate हो, अगर आपको सच में लगता है कि आप entrepreneurship कर सकते हो तो ही आपको entrepreneurship पे आना चाहिए Otherwise ऐसा नहीं है कि हम कोई all free अगर चूज करें तो हम उसे free हो जाएंगे बहुत सरी ऐसी चीजह होती है, बहुत सरी ऐसी opportunities आजकल available हैं जिसमें आपको अराम से success पा सकते हो तो आपको बहुत ही intelligently decide करना हूँ कि आपके लिए क्या सही है और अगर आपने अपने career option choose कर लिया, आपने decide कर लिया कि आपको क्या बनना है अपने life में तो आप मुझे please comment करके बता सकते हो कि आपका ambition क्या, आपके goals क्या है और अगर आपको वह help की ज़रूँ तो आप मुझे Instagram में DM कर सकते हो, उसे पूछ सकते हो, अगर आपको कोई भी entrepreneurship या business related आपको कोई भी question हो तो So guys, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो please like करो और अगर आपने में इस चैनल को subscribe नहीं हिया है तो please अभी की पी subscribe कर दो कि यह से बहुत सब्सक्राइब कर दो कि यह से बहुत सब्सक्राइब वीडियो मैं आज सब के सामे रोज लाऊंगी and thanks for watching this video